स्वागत करता हूं गाइस आपके अपने इस YouTube channel go online Hindi में। तो गाइस आज के इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाला हूं कि अगर आपने फाई का क्रेडिट कार्ड ले लिया है और आपको जो है इसके फ़ी एंड चार्जेस के बारे में बिल्कुल भी नहीं पता है तो गाइस आज के इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी फाई की क्रेडिट कार्ड के फ़ी एंड चार्जेस के बारे में शेयर करने वाला हूँ। साथ ही साथ आपको एंड में ये सजेशंस भी देने वाला हूँ कि क्या जो लोग इसके लिए अप्लाई नहीं किए हैं तो क्या उनके लिए ये अप्लाई करना सही रहेगा या फिर नहीं रहेगा, ठीक है। कंप्लीट जानकारी इस वीडियो में आपके साथ एज ए सजेशंस आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। वीडियो जो है शुरू से लेकर अंत तक देखिए ताकि कोई भी कन्फ्यूजन क्रिएट ना हो और मैं आपको भरोसा दिलाता हूँ कि इस वीडियो के जरिए कंप्लीट जानकारी इसके फ़ी एंड चार्जेस के बारे में शेयर कर पाऊँ और अंत में आप ये फैसला भी ले सकोगे कि आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा या फिर नहीं रहेगा, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो को हम यहीं से शुरू करते हैं। तो गाइस अगर मैं बात करूँ इसकी सबसे पहली फ़ी एंड चार्जेस के बारे में तो गाइस सबसे पहले जो है एज ए ज्वाइनिंग फ़ी आपको जो है फाई की क्रेडिट कार्ड के लिए दो हज़ार रुपये आपको लगने ही वाले हैं। जैसे ही इस कार्ड के लिए आपने अप्लाई किया, ठीक है, अप्लाई करने के बाद अप्रूव हो चुका, अप्रूव होने के बाद जैसे ही आपके दिए हुए एड्रेस पर ये डिलीवर हुआ वैसे ही आपके अकाउंट से दो हज़ार रुपये जो है कटौती कर दी जाएगी, ठीक है। कुछ लोगों का ये डाउट है कि भाई हमने तो ले लिया और मुझे मेरे अकाउंट से कोई भी अमाउंट नहीं काटा गया, ठीक है, तो इन फ्यूचर उनके अकाउंट से काटे ही जाएंगे, ऐसा नहीं कि नहीं काटे जाएंगे, ये फिक्स भाई उनकी तरफ से कहा गया है। साथ ही साथ गाइस अगर मैं बात करूँ नेक्स्ट फी एंड चार्जेस के बारे में तो गाइस यहाँ पे आपको जो है एज ए रिन्यूअल फी आपको दो हज़ार रुपये लगने वाले हैं, ठीक है। एज ए रिन्यूअल फी यानी कि एक साल के अंदर अगर आपने ढाई लाख रुपए तक का ट्रांजेक्शन्स नहीं किया तो गाइस आपको जो है एज ए रिन्यूअल फी दो हज़ार रुपये आपके अकाउंट से काट लिए जाएंगे। वहीं अगर मैं बात करूं अगर आपका ट्रांजेक्शन्स जो है ढाई लाख से ऊपर है तो आपको जो है ये चार्जेस नहीं लगने वाले हैं, ठीक है। तो ये हम एज ए बेनिफिट हम कह सकते हैं, बट गाइस दो हज़ार रुपये बहुत ही कम अमाउंट नहीं है, ठीक है। हर एक के पास अमाउंट इतना बड़ा अमाउंट जो है नहीं रहता है। तो कह सकते हैं कि जो लोग क्रेडिट कार्ड को ले रहे हैं भाई यहीं से सोच लो कि भाई अगर आपने ढाई लाख रुपए स्पेंड नहीं करें तो भाई आपको जो है दो हज़ार रुपये लगने ही वाले हैं as a renewal fee. As a third जो ये लोग चार्जेस ले रहे हैं वो है री इशुएंस चार्जेस, यानी कि इस क्रेडिट कार्ड के लिए री इशू करवा रहे हैं तो गाइस इसके लिए जो है ढाई सौ रुपये आपको पर री इशुएंस के चार्जेस लगने ही वाले। इसके अलावा गाइस अगर हम बात करें नेक्स्ट फी एंड चार्जेस के बारे में तो गाइस यहाँ पे इन्होंने मेंशन करके रखा है एनुअल परसेंटेज रेट, ठीक है। आपको क्या कुछ एनुअल परसेंटेज रेट लगने वाले हैं ये भी यहाँ पे इन्होंने मेंशन करके रखा हुआ है। पर मंथ आपको 3.5 परसेंट लगने वाले हैं। वहीं अगर मैं सालाना बात करूँ तो गाइस वहीं 42 परसेंट तक आपको एनुअल इंटरेस्ट रेट चार्जेस लगने वाले हैं, ठीक है। यानी कि इस क्रेडिट कार्ड के लिए जो है आपको पर मंथ 3.5 परसेंट, ठीक है, और मैक्सिमम जो है अप टू 42 परसेंट तक आपको इसके इंटरेस्ट रेट लगने वाले हैं। भाई बहुत ज़्यादा अमाउंट है भाई, 42 परसेंट मतलब समझ रहे हो, बहुत ज़्यादा अमाउंट आपको लगने वाला। आगे बढ़ते हैं और आपको बताने की कोशिश करते हैं कि क्या कुछ आपको जो है चार्जेस लगने वाले हैं। अब मैं बात करने वाला हूँ लेट पेमेंट चार्जेस के बारे में, ठीक है। तो गाइस यहाँ पे इन्होंने कंप्लीट जानकारी मेंशन करके रखी हुई है। अगर मैं बात करूँ, अगर आपका अमाउंट ड्यूज़ है जीरो रुपये से लेकर सौ रुपये तक, तो गाइस आपको जो है चार्जेस जीरो रुपये देने पड़ते हैं, यानी कि इसके लिए कोई भी चार्जेस नहीं देने पड़ेंगे। लेकिन वहीं अगर मैं बात करूँ एक सौ एक रुपये से लेकर पाँच सौ रुपये तक आपका अमाउंट ड्यूज़ है, तो गाइस इसके लिए जो है आपको सौ रुपये आपको लगने ही वाले हैं, यानी कि चार्जेस जो आपको लगता है लेट फीस वो आपको सौ रुपये लगने वाले हैं। अगर आपका अमाउंट एक सौ एक रुपये और मैक्सिमम जो है पाँच सौ रुपये तक है तो आपको सौ रुपये एज ए लेट फ़ी आपको लगने वाले हैं। वहीं अगर मैं बात करूं पाँच सौ एक रुपये से लेकर पाँच हज़ार तक, तो गाइस इसके लिए जो है आपको पाँच सौ रुपये लेट फ़ी लगने वाला है। और साथ ही साथ पाँच हज़ार एक रुपये से लेकर दस हज़ार रुपये तक अगर आपका अमाउंट ड्यूज़ है तो गाइस इसके लिए जो है आपको सात सौ पचास रुपये लेट फ़ी चार्जेस लगने वाले हैं, ठीक है। अभी अभी तो इसकी शुरुआत है, आगे आगे बहुत सारे ऐसे फ़ी एंड चार्जेस के बारे में आपके साथ डिटेल जानकारी शेयर करने वाला हूँ, ठीक है। और अगर आपका अमाउंट दस हज़ार एक रुपये से लेकर यहाँ पे मेंशन की गई है पच्चीस हज़ार तक अगर आपका अमाउंट ड्यूज़ है तो गैस इसके लिए जो चार्जेस लगने वाले हैं वो है एक हज़ार रुपये, ठीक है भाई, एक हज़ार रुपये आपको चार्जेस लगने वाले हैं। ये जो चार्जेस मैं आपको बता रहा हूँ ये है लेट फी, ठीक है। किसी मंथ आपने लेट कर दिया तो गैस इसके लिए जो चार्जेस लगता है वही मैं आपके साथ फिलहाल शेयर कर रहा हूँ। इसके अलावा गैस अगर मैं बात करूँ, अगर आपका ड्यूज़ अमाउंट इन बिटवीन पच्चीस हज़ार रुपये से लेकर पचास हज़ार रुपये के बीच अगर है तो गैस इसके लिए जो है आपको पंद्रह सौ रुपये लेट फी लगने वाले हैं। भाई बहुत ज़्यादा अमाउंट लिया जा रहा है। इसके अलावा अगर मोर देन फिफ्टी थाउजेंड है तो गैस इसके लिए जो है आपको दो हज़ार रुपये का अमाउंट पे करने पड़ेंगे एज ए लेट फ़ी। अगर आप किसी मंथ में लेट पेमेंट करते हो, आपके क्रेडिट कार्ड के बिल को पेमेंट करने में अगर थोड़ी सी भी देरी करते हो तो गैस इसके लिए जो भी चार्जेस लगने वाले हैं अभी मैंने आपके साथ शेयर कर दिया। इसके अलावा गैस अगर हम बात करें नेक्स्ट फी एंड चार्जेस के बारे में तो गैस यहाँ पे इन्होंने मेंशन करके रखा हुआ है सर्विस चार्जेस फॉर ट्रांजेक्शन्स, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है फॉरेक्स चार्जेस, फॉरेक्स चार्जेस जो है आपको एक परसेंट लगने वाले हैं। साथ ही साथ यहाँ पे इन्होंने ये भी मेंशन करके रखा हुआ है service charges not applied by the bank for any other transactions, ठीक है। तो यहाँ पे ये अच्छी बात हम कह सकते हैं। इसके अलावा गाइस अगर मैं बात करूँ नेक्स्ट फी एंड चार्जेस के बारे में तो गाइस यहाँ पे इन्होंने मेंशन करके रखा है ऑफर लिमिट चार्जेस, ठीक है। तो यहाँ पे as a over limit charges mention करके रखा है 2.5 percent over limit amount subject to a minimum of R S five hundred you can spend only ten percent above the credit limit, ठीक है। तो ये भी बातें आपको जो है ध्यान में रखनी है, तभी जाके आपको जो है लिमिट को क्रॉस करना। इसके अलावा गाइस अगर मैं बात करूँ नेक्स्ट फी एंड चार्जेस के बारे में तो गाइस यहाँ पे इन्होंने मेंशन करके रखा हुआ है ऑटो डेबिट रिवर्सल, ठीक है। तो guys as a auto debit reversal आपको जो है ढाई सौ रुपये लगने ही वाले। साथ ही साथ अगर मैं बात करूँ नेक्स्ट फी एंड चार्जेस के बारे में तो गाइस यहाँ पे इन्होंने मेंशन करके रखा है E M I processing charges, ठीक है। तो guys as a E M I processing charges आपको जो चार्जेस लगने वाले हैं वो है टू पॉइंट फाइव परसेंट और मिनिमम आपको लगने वाले हैं दो सौ रुपये।
दो सौ रुपये ले रहे, ये सही नहीं है, ठीक है। एक कस्टमर को एक क्रेडिट कार्ड दिखा के इतने सारे जो चार्जेस आप लोग ले रहे हैं, ये सही नहीं कर रहे हैं। इसके अलावा जो है आखिरी फी एंड चार्जेस जो आपको लगने वाले हैं, जो यहाँ पे इन्होंने मेंशन करके रखे हुए हैं, वो है मिनिमम अमाउंट ड्यू, ठीक है। तो गाइस इसके लिए जो चार्जेस लगने वाले हैं आपको जो है five percent of purchase and hundred percent of over limit spend, E M I dues and charges and fees. तो गाइस ये सारी बातें जो है आपको ध्यान में रखनी है। अब मैं बताता हूँ कि आपको जो है ये क्रेडिट कार्ड लेना सही रहेगा या फिर नहीं रहेगा। जिन्होंने इस कार्ड की लॉन्च से पहले जो है एक्साइटेड थे कि भाई ये क्रेडिट कार्ड हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होगी, तो भाई इतना ज़्यादा फ़ी एंड चार्जेस बताने के बाद अभी आप खुद ही शौक हो गए होंगे कि आपके लिए क्रेडिट कार्ड सही रहेगा या फिर नहीं रहेगा, ठीक है। बाकी अदर बैंक की तुलना में फाई क्रेडिट कार्ड बहुत ज़्यादा चार्जेस आपके साथ ले रही है। बाकी बहुत सारे ऐसे कमर्शियल बैंक है जो कि इतना ज़्यादा अमाउंट आपको नहीं लेती है। मानता हूँ कि ये न्यू बैंक है तो गाइस इसके लिए जो है इतना भी ज़्यादा अमाउंट चार्जेस नहीं लेना चाहिए कस्टमर के लिए, जबकि आपने फर्स्ट बार लॉन्च किया, ठीक है। मानता हूँ कि आप एक लौते ऐसे न्यू बैंक हो जिन्होंने जो है क्रेडिट कार्ड को लॉन्च करा है। टू बी ऑनेस्ट इतने सारी फ़ी एंड चार्जेस के बारे में जानने के बाद मैं ये कभी नहीं सोचूंगा कि भाई फाई का क्रेडिट कार्ड मैं लूँ, ठीक है। कोई फीचर एंड बेनिफिट तो है ही नहीं भाई। इतनी ज़्यादा फ़ी एंड चार्जेस के बारे में सुनने के बाद कोई भी इंसान फाई के क्रेडिट कार्ड को लेने के लिए सोच भी नहीं सकता है। ये आपके ऊपर टोटली डिपेंड है कि आप इसे लेना पसंद करोगे या फिर नहीं करोगे। हमारी कोशिश रहती है कि आप तक सच्चाई शेयर करने की, ठीक है। जो कुछ भी सच्चाई रहती है आपको फैक्ट के साथ शेयर करने की, तो वो मैंने अभी आपके साथ शेयर कर दी है। बाकी अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो गाइस प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ जरूर शेयर कर दीजिएगा। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो गाइस प्लीज़ प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं हर बार आपके ही रिक्वेस्ट के हिसाब से वीडियो अपलोड करता रहता हूँ। आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।